सो गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के Y15s phone के अंदर आप गूगल डायलर को रिप्लेस कैसे कर सकते हैं। गूगल डायलर रिप्लेस करने का काफ़ी आसान प्रोसीजर है और इसके काफ़ी सारी चीज़ें हैं, काफ़ी सारी कंडीशंस हैं जिससे हम गूगल डायलर को रिप्लेस कर सकते हैं। गूगल डायलर में अगर कोई कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे तो फाइल मैनेजर में नहीं जाएगी। इवन गाइज अगर आपने गूगल डायलर को कोई रिकॉर्ड कर रहे हो कॉल कोई भी, तो वहाँ पर अनाउंसमेंट भी सुनाई देती है। तो ऐसे कंडीशन में काफ़ी लोग रिप्लेस करना चाहते हैं गूगल डायलर को, तो आप आसानी के साथ नो डाउट कर सकते हैं। इसे करने के दो प्रोसीजर हैं, एक तो है कोड, दूसरा है सेटिंग्स। मैं सेटिंग्स और कोड दोनों का यूज़ बताऊंगा ताकि आप प्रॉपर के साथ यूज़ कर सकें, और कोड को मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, आप चाहें तो वहां से भी ईजिली डाउनलोड सॉरी वहां से भी कोड का यूज़ करके आसानी के साथ आप यूज़ कर सकते हैं। अब पहले तो हम सेटिंग का यूज़ करेंगे। सेटिंग को आप प्रेस करेंगे, ऐप्स वाली सेटिंग को ओपन करना, यहाँ पर आएंगे नीचे तो इनेबल अल्टरनेट फ़ोन कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। ये ऑप्शन अगर नहीं मिलता आपको तब ऐसे केस में कोड का यूज़ करना, अगर मिलता है तो इसको क्लिक करिए। अभी मैंने रिप्लेस करा हुआ है, एक बार मैं इसको डिसेबल करूंगा यहाँ से। अब आपके पास ऐसे ही मिलेगा अगर आप गूगल डायलर का यूज़ कर रहे हो और ऑप्शंस आपको मिल रहा है तो आप यहाँ पर इसको ऑन करेंगे, ओके करेंगे, सेट नाउ पे क्लिक करके सेकेंड डायलर को आपको चूज़ कर देना है। जैसे आप सेकंड करेंगे आपके पास गूगल डायलर रिप्लेस होके वीवो डायलर वाला यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, देख सकते हो आ चुका है। अब अगर यहाँ पर कोड की मदद से करना है तो इसको आप ओपन करिए। एक कोड है star hash star hash double five double six double eight hash star hash, again आपको स्टार प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे उसी वाले सेम सेटिंग्स पर आ जाएंगे। यहाँ पर अगर ये ऑफ है तो आप इसको चेक मार्क करेंगे, इसके बाद ओके करेंगे, सेट नाउ पे क्लिक करेंगे और सेकंड वाले डायलर को चूज़ कर देंगे तो आपका यहाँ पर भी रिप्लेस हो जाएगा। तो वैसे ही गूगल डायलर को रिप्लेस करना है वीवो के Y15s phone के अंदर। आई थिंक आप समझे होंगे कैसे यूज़ करना है। फिर भी कोई कंफ्यूजिंग होती है इसकी रिकॉर्डिंग नीचे कमेंट सेक्शन है, आप हमें कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर आ सकते हो, हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।